इस चीत रूप से प्रदेश के सिक्षा और सुरक्षा को अरे डेंपल जिस पे लिखा गा वो वाली फाइल देना सपा कारेले में एक कारेक्रम के दोरान कुछ ऐसा देखने को मिला जिससे सपाई और खुद अखलेश यादव भी अपनी हसी नहीं रोप पाए बता देए कि सपा के कारेले में एक कारेक्रम था जिसमें कॉमेडियन अभैश यादव समेट कई सपा के दिगजनेता मौझूद थे कॉमेडियन अभय शर्मा ने सपादफ्तर में अखलेश यादव और उनके समर्थकों के सामने जिस तरह की कॉमेडी की उससे कुछ पल के लिए महौल हसी ठाक के वाला हो गया वैसे इस प्रकार की कारे क्रेमों में कॉमेडियन अक्सर राजनीती खत्तियों और उनके कारियों को हसी ठीठोली का विशय बनाते हैं जिससे महौल आनंद में बन जाता है अभय शर्बा ने जिस तरह से सियम योगी अखलेश यादव और शिवपाल यादव की मिक्री की उसमें अखलेश यादव और वहां मौजूद सपाईयों को खूब हसाया पता दे कि मंचुपर आते ही अभय ने शिवपाल यादव की नकल की जस पर खूब ठाहा की लगे अभय ने शिवपाल यादव की मिक्री करते वे कहा कि अभी जब नेता विपक्ष गए तो उन्होंने बोला कि आपको पहले चयन के लिए बहुत बहुत पताई है लेकिन आपने चाचा को गच्चा दे ही दिया तो जवाब शिवपाल सरका भी बढ़िया था तीन साल तो आपके साथ भी संपर्क में रहे तो गच्चा तो आपने भी दे दिया ये बाते सुनकर ही अखलेश उयादव ठाहा के लगाते वे नजर आई साथी साथ पुरा हॉल हसी सिकून चुठा उसके बाद उन्होंने मुख्यमंत्री योग्या दितनात की ही मिमिक्री की जिस पर अखलेश उयादव भी अपनी हसी नहीं रोप पाई उसके बाद अभेरने माफी मांगते वे अकलेश उयादव की भी नकलता आई जरा आप भी देखिए तो जिस तरह से वो बोलते हैं अपना तमाम आरोप लगा दे रहे हैं विश्चित रूप से प्रदेश के सिक्सा और सुरक्सा को किसी ने अगर नुक्सान पहुचाने का कारे किया है इसमें कभी-कभी सदन में नाम भी ले लेते हैं बाद में पतार चला नाम भी फर्जी ले लिया और किस पार्टी के लोग सामिल है या आप सब लोग देख रहे हैं किसी भी अपराधी को बक्सा नहीं जाएगा तब हमारे नेता जी जवाब देते हैं माफी जाओंगा लोड़ा क्या वात ने कर रहे हैं अरे डेमपल जिस पे लिखा था वो वाली फाइल देना प्रदेश के सुरक जागो खतरा है सरवार किसकी है हमने एक सो सो नंबर की पुलीस आती थी आपने उसको एक सो बारा बना दिया एम्बूलेंस हमने चालू कराया एक्सप्रेस बे हमने प्रदेश को दिया और एक्सप्रेस बे ऐसा है कि आपके लोग भी उसी पट्टी पर उतरते हैं आपके लोग एक बारा बना दिया आपके लोग एक्सप्रेस बारा बना दिया